नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का रैंकर्स जीके यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की ये वीडियो आप सभी लोगों की बहुत भारी डिमांड पर लाई गई है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही है, हमने अभी दो ही दिन पहले यूपी करंट अफेयर की भी इसी तरह की एक वन लाइनर मैराथन को झट से कंप्लीट किया है। तो उसी मैराथन से इंस्पायर होके मैं आज आप सभी के लिए यूपी जीके की एक फास्ट रिवीजन के तौर पे वन लाइनर मैराथन लेकर आया हूँ, जिसके अंदर आपको यूपी जीके का संपूर्ण रिवीजन करा दिया जाएगा। दोस्तों, अगर आप भी लास्ट टाइम पेपर में जाने से पहले एक बार यूपी जीके का झट से रिवीजन करना चाहते हो तो आप इस क्लास से जुड़ जाइएगा। इस क्लास में आपको यूपी जीके का संपूर्ण एवं संक्षिप्त विवरण देखने के लिए मिलेगा। इससे मैं आपको यूपी जीके के हर एक कोने को टच करता हुआ चलूंगा। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो मेरे दोस्त, प्रतिवर्ष उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस 24 जनवरी को ही मनाया जाता है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का पूर्व नाम क्या था? तो मेरे दोस्त, 1937 से लेकर 1950 तक उत्तर प्रदेश का नाम संयुक्त प्रांत रखा गया था, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य का पुनर्गठन कब हुआ? तो यह पुनर्गठन 1 नवंबर 1956 को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? तो साक्षरता दर की अगर बात करूं तो यह हो जाती है सड़सठ पॉइंट सात परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया था? तो very very most repeated question है, उर्दू को द्वितीय राजभाषा के रूप में उन्नीस सौ नवासी के अंदर घोषित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है? तो उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वो है दो लाख चालीस हजार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य की पूर्व से पश्चिम तक कितनी लंबाई है? तो पूर्व से पश्चिम तक लंबाई हो जाती है 650 किलोमीटर। और अगर आपसे पूछे उत्तर से दक्षिण तक कितनी लंबाई है, तो उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई हो जाती है 240 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश से सीमा लगाने वाले राज्यों की संख्या बताइए। तो अगर बात करूं उत्तर प्रदेश से सीमा लगाने वाले राज्यों की, तो कुल राज्य अगर आपसे पूछता है तो कुल राज्यों की संख्या हो जाती है 9, जिनमें से 8 तो राज्य हैं और एक आपका केंद्र शासित प्रदेश है जिसका नाम है न्यू दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोनभद्र से लगे हुए राज्यों की संख्या कितनी है? तो सोनभद्र को चारों ओर से 4 राज्यों ने घेरा हुआ है। पहले नंबर पर आ जाता है मध्य प्रदेश, दूसरा है छत्तीसगढ़, तीसरा है झारखंड और चौथा हो जाता है आपका बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश से सर्वाधिक सीमा लगाने वाला राज्य कौन सा है? तो ऐसा राज्य हो जाता है मध्य प्रदेश, जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जिलों से लगती है, अर्थात कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश के 11 जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश से सबसे कम सीमा लगाने वाला राज्य कौन सा है? तो ये है आपका हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो सबसे पूर्वी जिले की अगर बात करूं तो ये हो जाता है आपका बलिया जिला। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? तो पश्चिमी जिला हो जाता है आपका शामली जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो उत्तरी जिला हो जाता है सहारनपुर जिला। और प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? तो दक्षिणी जिला है आपका सोनभद्र जिला। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में कितनी कृषि जलवायु क्षेत्र हैं? तो उत्तर प्रदेश के अंदर कुल मिलाकर 9 कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियाँ कौन सी है? तो गंगा नदी, यमुना नदी, रामगंगा नदी, गोमती नदी और घाघरा नदी, ये उत्तर प्रदेश के अंदर प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियाँ हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? तो उसका नाम है शारदा नहर। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश से तीन तरफ से घिरा हुआ उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है? तो वो हो जाता है ललितपुर जिला, जिसको तीनों ओर से मध्य प्रदेश ने घेरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक विधानसभा सीट वाला जिला कौन सा है? तो ये हो जाता है आपका प्रयागराज, जिसके अंदर कुल मिलाकर 12 विधानसभा सीट आ जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का पहला केंद्रीय कारागार कहां पर है? तो ये आपका बरेली के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य में राष्ट्रपति शासन अब तक कितनी बार लग चुका है? तो अगर बात करूं राष्ट्रपति शासन की, राष्ट्रपति शासन उत्तर प्रदेश के अंदर कुल 10 बार लगाया जा चुका है, जिनमें से सबसे पहला राष्ट्रपति शासन जो है उत्तर प्रदेश के अंदर वो 25 फरवरी 1968 से लेकर 26 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? तो भारत के अंदर क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी का चौथा स्थान हो जाता है, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो वो हो जाता है आपका हापुड़ जिला, जिसका कुल क्षेत्रफल 660 वर्ग किलोमीटर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो सबसे बड़ा जिला हो जाता है लखीमपुर खीरी। अब ये तो बात थी क्षेत्रफल के अनुसार जिलों की। अब हम बात करेंगे जनसंख्या के अनुसार। जनसंख्या के अनुसार उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो वह है आपका शामली जिला, जिसे उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला भी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या के अनुसार उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो सबसे बड़ा जिला वही जिला होगा जिसके अंदर सर्वाधिक विधानसभा सीट होंगी। सर्वाधिक विधानसभा सीट वहीं पर होती है जहां पर जनसंख्या अधिक होती है। तो ऐसा जिला हो जाता है आपका प्रयागराज जिला, जहां पर सर्वाधिक विधानसभा सीट भी है, कुल मिलाकर 12 विधानसभा सीट हैं और सबसे अधिक जनसंख्या भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला हो जाता है गौतम बुद्ध नगर, जिसके अंदर 80.1% साक्षरता दर नोट की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो वो है आपका श्रावस्ती जिला, जहां पर कुल मिलाकर 46.7% दर ही नोट की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सबसे अधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो इस बार आपसे पुरुष साक्षरता वाले जिले की बात कर रहा है, तो वो भी आपका गौतम बुद्ध नगर ही हो जाता है। बात करूं उत्तर प्रदेश के सबसे कम पुरुष साक्षरता वाले दर जिले की, तो ये आपका श्रावस्ती ही हो जाता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु क्या है? तो राजकीय पशु हो जाता है बारहसिंगा। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष कौन सा है? राजकीय वृक्ष हो जाता है अशोक। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो ये हो जाता है सारस। उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प कौन सा है? तो राजकीय पुष्प हो जाता है पलास अथवा टेसू। उत्तर प्रदेश का राजकीय जलीय जंतु कौन सा है? तो जलीय जंतु है गंगा डोल्फिन। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का राजकीय मछली कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की राजकीय मछली हो जाती है चीतल।
उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी थी? तो पहली महिला राज्यपाल बनी थी सरोजनी नायडू। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो पंडित गोविंद वल्लभ पंत इनका नाम हो जाता है। नेक्स्ट है, राज्य एवं देश की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी? तो राज्य एवं देश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनने वाली महिला है सुचेता कृपलानी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप सभी के सामने है। उत्तर प्रदेश का सबसे कम उम्र का मुख्यमंत्री कौन था? तो सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बने थे अखिलेश यादव। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के प्रथम उप मुख्यमंत्री कौन थे? तो उत्तर प्रदेश के प्रथम उप मुख्यमंत्री बने थे चौधरी चरण सिंह। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय कौन सा था? तो पहला विश्वविद्यालय हो जाता है इलाहाबाद विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश राज्य में सबसे ज्यादा विश्वविद्यालय किस जिले में है? तो सर्वाधिक विश्वविद्यालय भी लखनऊ जिले के अंदर ही हो जाते हैं। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो यूपी का मैनचेस्टर कानपुर जिले को कहा जाता है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है, पद्मश्री से सम्मानित होने वाली उत्तर प्रदेश की पहली महिला कौन थी? तो इनका नाम है मोना चंद्रावती गुप्ता। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश राज्य की पहली फिल्म सिटी कहाँ पर है? तो यूपी की जो पहली फिल्म सिटी है वो गौतम बुद्ध नगर अर्थात नोएडा के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला हो जाता है गाजियाबाद। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला है ललितपुर जिला। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो ये हो जाता है आपका प्रयागराज। और उत्तर प्रदेश का न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो ये हो जाता है आपका महोबा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो ये हो जाता है आपका जौनपुर। और उत्तर प्रदेश का न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो ये हो जाता है आपका गौतम बुद्ध नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में Indian Institute of sugar cane research स्थित है? तो यह लखनऊ के अंदर स्थित हो जाता है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप सभी के सामने दिया गया है। उत्तर प्रदेश में नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो ये आपका कानपुर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है, भारतीय दलहन अनुसंधान कहाँ पर है? तो यह भी आपका कानपुर के अंदर ही हो जाता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी स्थित है? तो यह भी आपके कानपुर में ही स्थित हो जाती है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में कुल कितनी साक्षरता दर है? तो उत्तर प्रदेश की अगर साक्षरता दर की बात करूं तो वो हो जाती है सड़सठ पॉइंट सात दो परसेंट। अगर बात करूं उत्तर प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर कितनी है, तो पुरुष साक्षरता दर हो जाती है सतहत्तर पॉइंट तीन जीरो प्रतिशत। और उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता दर अगर आपसे पूछता है तो वो हो जाती है सत्तावन पॉइंट दो जीरो प्रतिशत। बात करूं 2001 से 11 के दौरान औसत साक्षरता में कितनी वृद्धि हुई है, तो 2001 से सन 2011 के बीच औसत साक्षरता दर में कुल मिलाकर ग्यारह पॉइंट तीन छह प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ये क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में पुरुष एवं महिला साक्षरता दर में कितना अंतर है? तो पुरुष और महिला साक्षरता दर में कुल मिलाकर बीस पॉइंट एक जीरो प्रतिशत का अंतर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता वाले तीन जिले बताइए। तो सर्वाधिक साक्षरता दर वाले तीन जिले हो जाते हैं गौतम बुद्ध नगर, कानपुर नगर और औरैया।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में सबसे कम साक्षरता दर वाले तीन जिले बताइए। तो तीन जिले हो जाते हैं श्रावस्ती, बहराइच और बलरामपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कुल जिलों की संख्या कितनी है? तो कुल मिलाकर पिछहत्तर जिले उत्तर प्रदेश के अंदर स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कुल कितने मंडल हैं? तो कुल मिलाकर 18 मंडल उत्तर प्रदेश के अंदर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में विशेष क्षेत्र प्राधिकरण कितने हैं? तो इनकी संख्या हो जाती है पाँच। बात करूं उत्तर प्रदेश में कुल ग्राम पंचायतों की, तो कुल ग्राम पंचायतों की संख्या है उनसठ हजार एक सौ तिरसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में कुल कितनी तहसील हैं? तो कुल मिलाकर 350 तहसील उत्तर प्रदेश के अंदर हैं और ये डाटा वर्ष 2018 के अनुसार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में नगर पंचायत कितनी है? तो कुल मिलाकर चार सौ सैंतीस नगर पंचायत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में कुल नगर पालिका परिषद कितनी है? तो कुल मिलाकर एक सौ अट्ठानवे नगर पालिका परिषद हो जाती हैं, जो कि वर्ष 2018 के अनुसार ही नोट किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश विद्युत नियामक आयोग का गठन कब हुआ था? तो यह उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी तापीय परियोजना कौन सी है? तो इसका नाम हो जाता है हरदुआगंज तापीय परियोजना, जिसकी स्थापना 1942 के अंदर की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह बरेली के अंदर इज्जत नगर में स्थित है, ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान किस जिले में है? तो यह आपका वाराणसी जिले के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान किस जिले में है? तो ये आपका झांसी जिले के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कालीन औद्योगिक संस्थान किस जिले में है? तो ये आपका भदोही के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर है? तो यह आपका लखनऊ के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका लखनऊ के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका लखनऊ के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका कानपुर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश वस्त्र प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये भी आपका कानपुर के अंदर ही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश निर्यात निगम लिमिटेड कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका लखनऊ के अंदर स्थित हो जाता है। दोस्तों, इस प्रकार से मैं यूपी जीके के अंदर आपको सभी संस्थान व सभी इंपोर्टेंट केंद्रीय संस्थान भी साथ के साथ कवर कराता जा रहा हूं। तो ये वीडियो आपका यूपी जीके के लिए एक मोस्ट इंपोर्टेंट ब्रह्मास्त्र होने वाला है। यहाँ से आपको यूपी जीके के कई क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई थी? तो सर्वप्रथम नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना की गई थी, जो कि आपका उन्नाव जिले के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष क्या है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया, उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष हो जाता है अशोक। उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो सबसे लंबी नहर है शारदा नहर।
निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर गोरखपुर जनपद स्थित है? तो गोरखपुर जनपद जो है वो राप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में बहने वाली गोमती नदी किस स्थान पर गंगा से मिलती है? तो गोमती नदी जो है वो गाजीपुर के अंदर गंगा नदी में मिल जाती है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। Next question, Chaudhary Charan Singh stadium Uttar Pradesh के किस जिले में स्थित है? तो चौधरी चरण सिंह स्टेडियम की बात हुई है, यह उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में स्थित हो जाता है, ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी है? तो इनका नाम है सुचेता कृपलानी। उत्तर प्रदेश के किस स्थान का दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है? तो दशहरी आम जो है ये लखनऊ के मलिहाबाद क्षेत्र का विश्व प्रसिद्ध आम हो जाता है, ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो ये हो जाता है श्रावस्ती। और उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो ये हो जाता है आपका गौतम बुद्ध नगर। उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल कौन थी? तो इनका नाम है सरोजनी नायडू। और उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम सबसे ज़्यादा पाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाता है ललितपुर। उत्तर प्रदेश में परमाणु विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका नरोरा के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? तो यह सोवियत संघ रूस के सहयोग से की गई थी। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इनकी संख्या है सौ। उत्तर प्रदेश में विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इनकी संख्या है 403। उत्तर प्रदेश में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश से कुल मिलाकर 80 लोकसभा सीट है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उत्तर प्रदेश से राज्यसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? तो इनकी संख्या है इकतीस। बात करूं आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई है 302 किलोमीटर। बात करूं भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहां पर की गई थी? तो भारत का जो पहला कृषि विश्वविद्यालय था वो पंतनगर के अंदर खोला गया था, जिसका नाम है पंडित जीबी पंत कृषि विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर स्थित है? तो यह लखनऊ के अंदर स्थित है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह भी लखनऊ के अंदर स्थित है। उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो ये आपका प्रतापगढ़ जिला हो जाता है। उत्तर प्रदेश के किन जिलों में लाल मिट्टी पाई जाती है, अर्थात लाल मृदा पाई जाती है? तो मिर्जापुर व सोनभद्र जिले के अंदर पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सा है? तो इसका नाम है पटना पक्षी विहार, जो कि एटा के अंदर पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बखीरा पक्षी विहार किस जिले में है? तो बखीरा पक्षी विहार आपका संत कबीर नगर जिले में हो जाता है। और लाख बहोशी पक्षी विहार किस जिले में है? तो यह आपका कन्नौज जिले के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी के द्वारा अवनलिका अपरदन द्वारा बीहड़ों का निर्माण किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है चंबल नदी के द्वारा। और अगर आपसे पूछे कि सर्वाधिक अवनलिका अपरदन करने वाली नदी कौन सी है, तो यह भी आपकी चंबल नदी ही हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ने पर वर्षा की मात्रा सामान्यतः कैसी रहती है? तो यह घट जाती है। उत्तर प्रदेश के कितने जिले मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं? तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, उत्तर प्रदेश के कुल मिलाकर 11 जिले ऐसे हैं जो मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है? तो मैंने आपको ये क्वेश्चन भी करा दिया है, कुल मिलाकर 650 किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश का उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कितना है? तो ये 240 किलोमीटर है। उत्तर प्रदेश का वर्तमान क्षेत्रफल कितना है? तो दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर हो जाता है। उत्तर प्रदेश को कुल कितने भौतिक भागों में विभाजित किया गया है? तो कुल मिलाकर तीन भौतिक भागों में उत्तर प्रदेश को बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की सबसे ऊंची पहाड़ियाँ सोनाकर कैमूर किन जिलों में स्थित है? तो ये मिर्जापुर व सोनभद्र जिले के अंदर स्थित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो सबसे उत्तरी जिला है सहारनपुर जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो सर्वाधिक वर्षा गोरखपुर जिले के अंदर होती है। कुल मिलाकर एक सौ चौरासी पॉइंट चार सेंटीमीटर वर्षा दर्ज की गई है। उत्तर प्रदेश में शीत ऋतु में तापमान किस ओर से किस ओर बढ़ता है? तो यह तापमान उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ जाता है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? तो सबसे कम वर्षा मथुरा के अंदर होती है। कुल मिलाकर चौवन सेंटीमीटर वर्षा ही दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में वर्षा मुख्यतः किस मानसून के द्वारा होती है? तो यूपी के अंदर दक्षिण पश्चिम मानसून के द्वारा वर्षा मुख्यतः होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप सभी के सामने है। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर सुहाग नगरी कहलाता है? तो सुहाग नगरी के नाम से फिरोजाबाद को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में केंद्र सरकार की अफीम की फैक्ट्री स्थित है? तो यह फैक्ट्री गाजीपुर के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में चंबल नदी यमुना से मिलती है? तो इटावा जिले के अंदर मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यमुना नदी उत्तर प्रदेश में कहाँ से प्रवेश करती है? तो सहारनपुर के फैजाबाद नामक स्थान से। नेक्स्ट क्वेश्चन, यमुना नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो यह है आपकी गंगा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यमुना नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई हो जाती है तेरह सौ छहत्तर किलोमीटर और यमुना नदी के ही अन्य नाम है कालिंदी व खुला नाला। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब्दुल करीम खान हिंदुस्तान संगीत के किस घराने के प्रतिपादक थे? तो ये किराना घराना के प्रतिपादक थे। और किराना घराना का संबंध किस जिले से है? मुजफ्फरनगर जिले से हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन कहाँ पर स्थित है? तो भारत कला भवन जो है वो वाराणसी के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अटाला मस्जिद नामक एक प्रसिद्ध मस्जिद उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? तो यह आपके जौनपुर के अंदर स्थित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे नगर महोदय श्री के नाम से भी जाना जाता है? तो कन्नौज को ही नगर महोदय श्री के नाम से भी जाना जाता है। उत्तर प्रदेश में आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन किस जनपद में किया जाता है? तो यह झांसी जनपद के अंदर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान कौन सा है? तो ये आपका कौशाम्बी हो जाता है। उत्तर प्रदेश के सभी आधिकारिक कार्यों में हिंदी का उपयोग करने के लिए किस वर्ष से इसे कानूनी रूप से बाध्यकारी बना दिया गया? तो उन्नीस सौ इक्यावन से। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने दिया गया है, बुंदेलखंड का लोकप्रिय लोकगीत कौन सा है? तो इसका नाम है आल्हा। राजीव गांधी राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो ये फुर्सतगंज के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विज्ञान विश्वविद्यालय एवं गौ अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह मथुरा के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह झांसी के अंदर स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितने प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है? तो ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाली आबादी है सतहत्तर पॉइंट सात तीन प्रतिशत। इसी के साथ शहरी क्षेत्रों में रहने वाली जनसंख्या कितनी है? तो शहरी क्षेत्रों में रहने वाली आबादी है बाईस पॉइंट दो सात प्रतिशत। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस ज़िले की जनसंख्या सर्वाधिक थी? तो प्रयागराज ज़िले की जनसंख्या सर्वाधिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में शस्य जलवायु क्षेत्रों की संख्या कितनी है? तो इनकी संख्या है कुल मिलाकर नौ। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो सबसे बड़ा जिला है लखीमपुर खीरी और सबसे छोटा जिला हो जाता है हापुड़। लखनऊ शहर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो गोमती नदी के किनारे बसा है। और ये गोमती नदी वही नदी है जिसका जिसका उद्गम पीलीभीत के अंदर फुल्लर झील से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाता था। 1950 से पहले उत्तर प्रदेश को यूनाइटेड प्रोविंस के नाम से जाना जाने लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो ये हो जाता है आपका उत्तर प्रदेश। क्षेत्रफल के अनुसार उत्तर प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो ये हो जाता है चौथा स्थान, क्योंकि पहले स्थान पर राजस्थान है, दूसरा स्थान मध्य प्रदेश के पास है, तीसरा स्थान महाराष्ट्र के पास है और चौथे स्थान पर आ जाता है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, इत्र नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इत्र नगरी के नाम से कन्नौज जिले को जाना जाता है। उत्तर प्रदेश का नाम उत्तर प्रदेश कब पड़ा था? तो 24 जनवरी 1950 को पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रदेश में दिया सलाई बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो यह है आपका बरेली। किस वर्ष उत्तरांचल उत्तर प्रदेश से अलग किया गया था? तो 9 नवंबर 2000 को। प्रदेश में ताला बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो यह है आपका अलीगढ़। कैंची उत्पादन के लिए प्रमुख जिला कौन सा है? तो यह है आपका मेरठ। और सुरमा उत्पादन के लिए प्रमुख जिला कौन सा है? तो यह है आपका बरेली। उत्तर प्रदेश में गेहूँ का सर्वाधिक उत्पादन किस क्षेत्र में होता है? तो ये आपका गंगा घाघरा दोआब क्षेत्र में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डोलोमाइट के भंडार उत्तर प्रदेश के किस जिले में पाए जाते हैं? तो ये आपके सोनभद्र जिले के अंदर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में सीमेंट के कारखाने कहाँ पर स्थित हैं? तो चुर्क व डल्ला दो स्थान आपने काफी बार सुने होंगे कि सीमेंट कारखानों के लिए चुर्क व डल्ला काफी प्रसिद्ध स्थान है। तो ये जो चुर्क है ये आपका सोनभद्र के अंदर पड़ता है और डल्ला जो है ये आपका मिर्जापुर का क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश को कृषि द्वारा लगभग कितने प्रतिशत आय होती है? तो कृषि के द्वारा होने वाली आय की संख्या है अड़सठ प्रतिशत। प्रदेश में साबुन बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो यह है आपका कानपुर जिला। प्रदेश में कागज बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो यह है आपका सहारनपुर जिला। काशी का सर्वप्रथम उल्लेख किस वेद में दिया गया है? तो ये अथर्ववेद में दिया गया है। काशी की बहन किसे कहा जाता है? तो गाजीपुर को कहा जाता है। ऋग्वेद की अगर बात करूँ तो सबसे प्राचीन वेद माना जाता है। सामवेद के अंदर संगीत का उल्लेख मिलता है, यजुर्वेद के अंदर यज्ञ का उल्लेख मिलता है, अथर्ववेद के अंदर जादू टोना टोटके आदि का उल्लेख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगवान बुद्ध ने ज्ञान प्राप्ति के बाद अपना प्रथम उपदेश कहाँ पर दिया था? तो ये सारनाथ के अंदर दिया था। बात करूँ इन्हें ज्ञान प्राप्त कहाँ पर हुआ? तो ज्ञान प्राप्ति हुई थी बोधगया के अंदर। बात करूँ जन्म कहाँ पर हुआ? तो जन्म हुआ था लुम्बिनी के अंदर। और प्रथम उपदेश की अगर बात करूँ कि भगवान बुद्ध का जो प्रथम उपदेश था वो कहाँ पर दिया गया? वो सारनाथ के अंदर दिया गया था। बात करूँ मृत्यु की, तो भगवान बुद्ध की मृत्यु कुशीनगर में हुई थी, इसीलिए ही बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया के नाम से भी जाना जाता था।
भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब प्रारंभ किया गया था? तो 1973 के अंदर शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो ये है आपका दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, जो कि आपका लखीमपुर खीरी के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से निकाला जाता है? तो हीरा उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध जिला है बांदा। उत्तर प्रदेश के किस नगर को पीतल नगरी कहा जाता है? तो मुरादाबाद शहर को। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के उत्तरी भाग को किन देशों की सीमाएं स्पर्श करती हैं? तो नेपाल देश की सीमा स्पर्श करती है। नेपाल के साथ उत्तर प्रदेश के सात जिले हैं जो सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है? तो ये है आपका सात पॉइंट तीन तीन प्रतिशत। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐतिहासिक स्मारक से जुड़वा मछली का राज्य चिन्ह अंगीकृत किया है? तो ये रूमी दरवाजे से लिया गया है। उत्तर प्रदेश के कुल आठ जिले जो कि एनसीआर में आते हैं वे कौन-कौन से हैं? तो मेरठ, मुजफ्फरनगर, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, बागपत, हापुड़ व शामली। सबसे लेटेस्ट जिला जो हाल ही में एनसीआर में शामिल किया गया था वो है आपका शामली जिला, जिसे कि आठवां एनसीआर का जिला माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की आर्थिक राजधानी किसे कहा जाता है? तो ये कानपुर को माना जाता है। उत्तर प्रदेश की न्यायिक राजधानी किसे कहा जाता है? तो ये प्रयागराज को कहा जाता है। उत्तर प्रदेश की विधायी राजधानी किसे कहा जाता है? तो ये लखनऊ को कहा जाता है। और उत्तर प्रदेश की न्यायिक खंडपीठ कहाँ पर है? तो यह भी लखनऊ के अंदर ही स्थित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला कांच उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो कांच उद्योग के लिए आपका फिरोजाबाद जिला सुप्रसिद्ध जिला हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाख बहोशी अभ्यारण्य किस जनपद में स्थित है? तो यह कन्नौज के अंदर स्थित है। आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? तो यह सिकंदर लोदी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जौनपुर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये फिरोज शाह तुगलक के द्वारा की गई थी। उत्तर प्रदेश के किस जिले में यूरेनियम के भंडार पाए जाते हैं? तो ललितपुर के अंदर पाए जाते हैं। तीर्थों का राजा उत्तर प्रदेश के किस जिले को कहा जाता है? तो यह प्रयागराज जिले को कहा जाता है। प्रयागराज के ही कुछ अन्य नाम हैं, जैसे कि तीर्थराज भी प्रयागराज को ही कहा जाता है। प्रयागराज को ही संगम नगरी के नाम से भी जाना जाता है। प्रयागराज को ही कुंभ नगरी भी कहा जाता है। प्रयागराज को ही तंबू नगरी के नाम से भी जाना जाता है। और प्रयागराज को ही पूर्व में इलाहाबाद के नाम से भी जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह है मछली, राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस अथवा क्रौंच। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश के अगर राजकीय खेल के बारे में आपसे पूछे तो राजकीय खेल हो जाता है हॉकी, राजकीय पुष्प हो जाता है प्लास अथवा टेसू और इसे कई बार ढाक के नाम से भी जाना जाता है। राजकीय वृक्ष हो जाता है अशोक। उत्तर प्रदेश का राजकीय चिन्ह कब स्वीकृत किया गया था? तो ये 1938 के अंदर स्वीकृत किया गया था। दोस्तों, मैंने इन क्वेश्चंस को बार-बार इसलिए दोबारा रिपीट किया हुआ है कि आपका बार-बार दोबारा से रिवीजन होता रहे, तो आप लोग इन्हें रिपीटेड क्वेश्चन मानकर मत चलना, एक तरह से आप इनको बाय रिवीजन लेकर चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोहे की खोज उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई है? तो ये वाराणसी जनपद के अंदर की गई है। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जिला कौन सा है? तो ये है आपका फर्रुखाबाद जिला। उत्तर प्रदेश में भारत कला भवन कहाँ पर स्थित है? तो ये वाराणसी के अंदर स्थित है।
उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है? तो उष्ण कटिबंध मानसूनी जलवायु है। उत्तर प्रदेश के किस जनपद में खुसरो बाग स्थित है? तो खुसरो बाग प्रयागराज के अंदर स्थित है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में बेंत एवं बांस की बनी कलात्मक वस्तुओं का निर्माण होता है? तो ये बरेली के अंदर होता है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के हवाई अड्डों की। जैसे कि बाबतपुर हवाई अड्डा कहाँ पर है? आगरा के अंदर है। बमरोली हवाई अड्डा कहाँ पर है? प्रयागराज के अंदर है। अमोसी हवाई अड्डा कहाँ पर है? लखनऊ के अंदर है। चकेरी हवाई अड्डा कहाँ पर है? कानपुर के अंदर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलहकुल उत्सव प्रदेश में कहाँ पर मनाया जाता है? तो यह आगरा के अंदर मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश में गढ़ का मेला कहाँ पर लगता है? तो यह हापुड़ के अंदर गढ़मुक्तेश्वर में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में अर्धकुंभ का आयोजन कितने वर्षों के पश्चात किया जाता है? तो यह छह वर्षों के पश्चात किया जाता है। हिंदी के अलावा उत्तर प्रदेश की अन्य राजभाषा कौन सी है? तो ये उर्दू है। इलाहाबाद उच्च न्यायालय के पहले भारतीय मुख्य न्यायाधीश कौन थे? इनका नाम है शाह मोहम्मद सुलेमानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य किन जिलों में स्थित है? तो यह उन्नाव जिले के अंदर स्थित हो जाता है और यही उत्तर प्रदेश का सर्वप्रथम पक्षी अभ्यारण्य भी माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सैयद सालार उर्स मेला कहाँ पर लगाया जाता है? तो यह बहराइच के अंदर लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? तो यह अठारह सौ सत्तावन के अंदर हुआ था। उत्तर प्रदेश का भारत के चावल उत्पादक राज्यों में कौन सा स्थान है? तो इसके अंदर उत्तर प्रदेश का दूसरा स्थान है, जबकि पहला स्थान इसमें पश्चिम बंगाल को दिया गया है। उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्य फसल कौन सी है? तो यह है आपकी गन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में नक्कटिया मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? तो यह वाराणसी के अंदर आयोजित किया जाता है। उत्तर प्रदेश की गोविंद सागर परियोजना को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो इसे रिहंद बांध परियोजना के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की सबसे बड़ी भूल भुलैया उत्तर प्रदेश में कहाँ पर और कौन सी है? तो सबसे बड़ी भूल भुलैया जो है वो इमामबाड़ा को कहा जाता है और यह लखनऊ के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिवर्ष सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर कौन सा मेला लगता है? तो यहाँ पर देवी शरीफ मेले का आयोजन किया जाता है और यह बाराबंकी के अंदर लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप सभी के सामने दिया गया है, नरोरा परमाणु शक्ति परियोजना की संयुक्त विद्युत उत्पादन क्षमता कितने मेगावाट की है? तो इसकी क्षमता 470 मेगावाट की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य में उच्च शिक्षा निदेशालय कहाँ पर स्थित है? यह प्रयागराज के अंदर स्थित है। खरवार जनजाति के लोग किस धर्म को मानते हैं? तो ये हिंदू धर्म को मानते हैं। आगरा के रामबाग का निर्माण कब और किसके द्वारा करवाया गया था? तो यह बाबर के द्वारा 1526 में निर्माणित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य को वैदिक काल में किस नाम से जाना जाता था? तो वैदिक काल के अंदर यूपी को ब्रह्म ऋषि देश के नाम से जाना जाता था। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो ये हसरत मोहानी जी के द्वारा दिया गया एक नारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश राज्य अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्य के अध्यक्ष अर्थात राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना कब लागू की गई थी? तो यह उन्नीस सौ बानवे के अंदर लागू की गई थी। शास्त्रीय संगीत कहाँ से लिया गया है? तो शास्त्रीय संगीत का उल्लेख सामवेद के अंदर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो यह मथुरा के अंदर।
तो यह मथुरा के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में साबुन बनाने का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो यह है कानपुर। गजलों का जनक किसे माना जाता है? तो अमीर खुसरो को माना जाता है। उत्तर प्रदेश में तांबा किस जिले में पाया जाता है? तो ललितपुर जिले में पाया जाता है। विद्युत उत्पादन में संपूर्ण देश में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो इसका दूसरा स्थान हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप सभी के सामने दिया गया है। प्रदेश में अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? तो यह है आपका बाराबंकी जिला। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई किस साधन के द्वारा की जाती है? तो नलकूपों से की जाती है। उत्तर प्रदेश में भारत की कुल कितने प्रतिशत कृषि योग्य भूमि है? तो 22 प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है। नई जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो खादर के नाम से जाना जाता है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो बांगर के नाम से जाना जाता है। उत्तर प्रदेश में कुल मिलाकर पिछहत्तर जिले स्थित हैं। उत्तर प्रदेश में रॉक फॉस्फेट कहाँ पर पाया जाता है? तो यह बांदा के अंदर पाया जाता है। संपूर्ण भारत का लगभग कितना प्रतिशत खाद उत्तर प्रदेश उत्पादित करता है? तो 21 प्रतिशत खाद उत्पादित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में नांगों का प्रधान केंद्र कौन सा है? तो ये है आपका मथुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंबाकू की कृषि उत्तर प्रदेश के किस कार्य के लिए की जाती है? तो खाने और हुक्का हेतु की जाती है। उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी पर है? तो यह बेतवा नदी पर है। उत्तर प्रदेश के किस जनपद में थारू जनजाति निवास करती है? तो तराई क्षेत्र के अंदर निवास करती है। कर्णवास उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो यह बुलंदशहर जिले के अंदर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आप सभी के सामने दिया गया है। उत्तर प्रदेश में भारत की कुल कितने प्रतिशत कृषि योग्य भूमि है? तो 22 प्रतिशत है। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो लखनऊ के अंदर स्थित है। रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा माना जाता है? तो हथकरघा उद्योग माना जाता है। उत्तर प्रदेश वार्षिकी का प्रकाशन प्रदेश के किस नगर से होता है? तो यह लखनऊ से होता है। उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है? तो यह है आपका खुर्जा। रेशम और जरी के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो यह है आपका वाराणसी। उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में रटोल आम का उत्पादन किया जाता है? तो रटोल आम आपका बागपत व मेरठ जिलों के अंदर उत्पादित किया जाता है। दशहरी आम के लिए फेमस जिला कौन सा है? तो दशहरी आम के लिए सुप्रसिद्ध जिले हैं लखनऊ और मलिहाबाद। लंगड़ा आम कहाँ का प्रसिद्ध है? तो वाराणसी जनपद का लंगड़ा आम काफ़ी प्रसिद्ध आम हो जाता है। चौसा आम के लिए सहारनपुर जनपद प्रसिद्ध है। अमरूद उत्पादन के लिए प्रयागराज जनपद को प्रसिद्ध माना जाता है और आंवला उत्पादन के लिए प्रतापगढ़ जनपद प्रसिद्ध है। उत्तर प्रदेश में डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ पर स्थित है? तो यह वाराणसी के अंदर स्थित है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में तुलसी मानस मंदिर स्थित है? तो यह वाराणसी के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दोस्तों, आपको क्लास कैसी लग रही है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस शहर को दुनिया का सबसे पुराना शहर माना जाता है? तो ये है आपका वाराणसी। सोलह महाजनपदों की अवधि के दौरान सूरसेन जनपद की राजधानी क्या थी? तो ये थी मथुरा।
हिंडन हवाई अड्डा किस जिले में स्थित है? तो यह गाजियाबाद जिले के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजकीय स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय किस जनपद में स्थित है? तो राजकीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत मेरठ जिले से हुई थी, इसलिए स्वतंत्रता संग्राम संग्रहालय भी आपका मेरठ जिले के अंदर ही स्थित हो जाता है। उत्तर प्रदेश के किस जनपद को धान का कटोरा कहा जाता है? तो यूपी का जो धान का कटोरा माना जाता है वो है चंदौली जनपद। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में झंझरी मस्जिद स्थित है? तो यह जौनपुर के अंदर स्थित है। हिंदी भाषा और साहित्य के विकास हेतु उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान की स्थापना कब की गई? तो 1976 के अंदर की गई थी। उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भातखंडे संगीत संस्थान स्थित है? तो यह लखनऊ के अंदर स्थित है। किस चित्रकार ने सत्यम शिवम सुंदरम का चित्रण किया है? तो सत्यम शिवम सुंदरम का चित्रण शिवनंदन नौटियाल जी के द्वारा किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र किस स्थान पर स्थित है? तो यह प्रयागराज के अंदर स्थित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीरबल साहनी पुरा वनस्पति विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह लखनऊ के अंदर स्थित है। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पर है? तो यह लखनऊ के अंदर स्थित है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? यह भी लखनऊ के अंदर ही हो जाता है। और राजकीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह भी लखनऊ के अंदर ही स्थित हो जाता है। दोस्तों, इस प्रकार से आपने यूपी जीके के जितने भी most important question one liner के लिए मैं आपके लिए लेकर आया था, वे सभी आपने एकदम आराम से और अच्छे से और फास्ट रिवीजन के रूप में कंप्लीट कर लिए हैं। अब आपको यूपी जीके हो या यूपी करंट अफेयर हो, इन दोनों से बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। आपने यूपी करंट अफेयर को भी अच्छे से कंप्लीट कर लिया है, यूपी जीके का भी कई बार रिवीजन मैंने आपको करा दिया है। फिर भी आपकी तसल्ली के लिए एक मॉक क्लास मैं आपको एग्जाम से एक दिन पहले दूंगा, जिससे आप अपने सभी क्वेश्चंस का मॉक के द्वारा प्रैक्टिस कर पाओगे। और वह मैराथन आपकी करंट अफेयर व यूपी जीके की कंबाइंड मैराथन होने वाली है। और रही बात इस वीडियो की पीडीएफ की, तो इस वीडियो की पीडीएफ आपको रैंकर्स जी के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट किसी वीडियो में। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।